swagat है आप सभी का Rasu ki Rasoi में। तो मटर तो जाने वाली है, तो क्यों ना हम जल्दी जल्दी इसकी कुछ ना कुछ रेसिपी बना कर ही एंजॉय कर लें। नहीं तो वही फ्रोजन मटर ही खाने को मिलती है बाद में, ये देसी वाली मटर खाने को नहीं मिलती है। तो इसकी रेसिपी बनाइए और खाइए जल्दी जल्दी मटर को बाय बाय बोलने से पहले। तो चलिए बनाते हैं मटर फ्राई, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। इसका स्वाद तो बहुत ही मज़ेदार होता है। तो चलिए बनाते हैं चटपटी मटर फ्राई, जो कि आप हमारे तरीके से एक बार बना लेंगे तो खाते ही रह जाएंगे। तो इसके लिए ली है मटर, ये एक किलो मटर है जिसे छील लिया था। ये मटर थोड़ा आउट सीजन की हो गई है, तो ये थोड़ा येलो येलो और टाइट टाइट सी कड़ी कड़ी सी होने लगी है। देखिए नाखून से बहुत देर में इसे कटती है, नहीं तो जो सॉफ्ट मटर होती है ना ताज़ी, तो वो नाखून से काटते ही कट जाती है। तो पहले इसे डालेंगे पानी में इसे उबालने के लिए। इसमें डाल देंगे दो से तीन गिलास पानी। तो डायरेक्ट मटर को नहीं तलना है, पहले मटर को पानी में कुछ देर उबालना है, चार से पाँच मिनट तक। ये मटर जब सॉफ्ट हो जाए तब मटर को फ्राई करेंगे। तो ये देखिए डाल दिए मटर। तो इसे आप ढक के भी पका सकते हैं, कुकर में एक सीटी लगा दीजिए, उतने में पक जाएगी। आप कढ़ाई में ऐसे पका सकते हैं। इसमें ऐड कर देंगे नमक एक चम्मच। मटर में नमक का टेस्ट भी आ जाए तो इसलिए मटर डाल देते हैं। ये देखिए आपको मटर इतनी पकानी है, हाथों से थोड़ा दबने लगे। मटर पक चुकी है तो इसे निकाल लेंगे एक छन्नी में, छेद वाली में। आप डायरेक्ट मटर को तलते तो वो टाइट टाइट सी रहती है, क्योंकि आउट सीजन की मटर है। तो ये लिए दो आलू, दो प्याज, दो हरी मिर्च। आप इसमें और भी सब्जियां कुछ भी ऐड कर सकते हैं। देखिए प्याज को लंबा लंबा काट लिया है, आलू को आपको बिल्कुल छोटे छोटे ही रखना है। ये दो हरी मिर्च, ग्रेट किया हुआ अदरक। आप अदरक लहसुन का इसमें पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं। लहसुन की कुछ कलियां बारीक काट के डाल सकते हैं। अब रख दिए कढ़ाई। ये बनाएंगे लोहे की कढ़ाई में। लोहे की कढ़ाई में इसका स्वाद दोगुना बढ़ जाता है, तो आप इसे लोहे की कढ़ाई में बनाइए। तो इसमें ऐड कर देंगे एक बड़े चम्मच सरसों का तेल। अब तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे आधी चम्मच जीरा, हींग। इसमें डाल देंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। ये अच्छे से भुन जाए तो इसमें ऐड करेंगे आलू। आपको पहले प्याज नहीं डालना है, आपको पहले इसमें आलू ही डालना है, क्योंकि प्याज को ज़्यादा भूनना नहीं है। आलू को पहले पका लेंगे, जब आलू हाफ कुक हो जाए तब इसमें प्याज ऐड करेंगे। इसमें ऐड कर दिए बारीक कटी हुई हरी मिर्च। इसमें ऐड कर देंगे नमक कि आलू जल्दी से पक जाएं। आलू हाफ कुक हो चुके हैं तो इसमें ऐड कर देंगे प्याज। प्याज को आपको इसी स्टेज में ही ऐड करना है। अब प्याज को जब तक भूनना है, जब तक प्याज सॉफ्ट ना हो जाए, प्याज को रेड नहीं करना है, सॉफ्ट होने तक ढककर अच्छे से पका लेना है। प्याज का कलर चेंज नहीं होना चाहिए। इसमें कर देंगे हल्दी पाउडर ऐड, आधी चम्मच से थोड़ा कम ही किया है। अब इसमें ऐड करेंगे मटर। मटर का पूरी तरह से पानी निकल गया था, आपको मटर पानी निकाल के ही अच्छे से डालना है जब इसका पानी बिल्कुल से निकल जाए।
अब इसे ढक देंगे पकने के लिए। बीच बीच में चलाते रहेंगे और एक से दो बार ढक कर रख देंगे, चला देंगे ऊपर नीचे कि अच्छे से ये पक जाए। तो इसमें ऐड करेंगे मसाले, तो लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, आमचूर पाउडर एक चम्मच, गरम मसाला, स्वाद अनुसार नमक। नमक याद रखिए पहले भी डाला था उबालने में और आलू के साथ भी ऐड किया था, तो आपको नमक इसमें कम ही ऐड करना है। अब इसे चलाते हुए अच्छे से भून लेंगे। इसमें ऐड करेंगे टमाटर कटे हुए। ये दो टमाटर हैं जिन्हें बारीक कट कर लिया है। आपको टमाटर बिल्कुल लास्ट में ही डालना है। तो ऐसे चलाते हुए और भून लेंगे। एक बार ढक के रख देंगे तो टमाटर इतने में थोड़ा सॉफ्ट हो जाएंगे। टमाटर को बहुत ज़्यादा नहीं गलाना, ये टमाटर थोड़ा थोड़ा दिखने चाहिए ऊपर साइड। ये टमाटर जब मुँह में पड़ते हैं खाने में तो इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, टमाटर का खट्टा खट्टा सा। ये देखिए हमारी मटर फ्राई बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। जैसी मार्केट में भी मिलती है ना मटर फ्राई, बिल्कुल वैसे ही आपको लगेगी, लोहे की कढ़ाई में बनी हुई है। इसमें ऊपर से डाल देंगे हरी धनिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो आपको हमारी मटर फ्राई की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए और खाइए गर्मा गर्म मटर फ्राई।